हेलो दोस्तो वीटेक चैनल में आपका स्वागत है और आजम बात करने वाले ओनर के एक बजट स्मार्टफोन के बारे में जिसका नहा में ओनर प्लेए 7 पहले हम इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे और बाद में इसके प्राइस के बारे में बात करेंगे तो without wasting much time let's get started तो पहले बात करते हैं इस phone के specification के बारे में तो इसमें आपको मिलता है 5.45 इंच का एक HD plus screen जिसका resolution है 720 pixels into 1440 pixels यह एक IPS LCD screen है जिसका expect ratio है 18.9 इसमें आपको मिलता है का MT6739 का एक quad core processor भी देखने को मिल जाएगा इस phone में आपको 2GB की RAM और 16GB की internal storage मिलेगी जिसको आप एक SD card लगा के 250GB तलाग expand भी कर सकते हैं अब बात करते हैं इस phone के camera department के बारे में तो इसमें आपको पीछे के तरफ single camera मिलता है जो पहला camera हो 13 Megapixel का है इसमें आपको LED flash में मिल जाएगी साथ में इसमें आपको PDF autofocus और 4X into digital zoom देखने को भी मिल जाएगा अब बात करते हैं इस phone के front camera के बारे में तो इसमें आपको 4G LTE का भी support देखने को मिल जाएगा साथ में इसमें आपको Bluetooth 4.20 micro USB port और 13.5 mm headphone jack भी देखने को मिल जाएगा इस phone में आपको accelerometer ambient light sensor देखे सेंसर देखने को मिल जाएगे लेकिन इस phone में आपको fingerprint scanner और एक face regular connection का feature नहीं देखने को मिलता है जिससे कि आपको इस phone को pattern या password से ही unlock करना पड़ जाएगा अब बत करते हैं इस phone के कुछ नए feature के बारे में तो इसमें आपको eye protection का भी option मिलता है जिससे कि आपकी screen पर एक view filter apply हो जाएगा जिससे कि आपके आखों को कम हानी पोचेगी इसमें आपको smart volume control capabilities भी मिल जाती है साथ में इसमें आपको अगर screenshot लेना है तो आपको एक option भी बिलता है जिससे कि आप three fingers को swipe करके screenshot भी ले सकते हैं साथ में आप इस setting में जाकर एक option को भी enable कर सकते हैं जिसका होगा नाम होगा double tap to wake option अगर आप a screen off है तो अब इस phone को double tap करके screen को भी open कर सकते हैं तो इसकी जो प्राइब बात करते इसके प्राइस के बारे में तो इसकी जो चाइना में प्राइज हो है 599 तो अगर आप इसे इंडियन डूपीज में convert करेंगी तो वह लग वक 6,000 7,000 के बीच में होती है तो यह फोन आपको तीन कलर रोशन में मिलेगा जैसे कि ब्लैक गो अच्छी लगें तुसे लाइक करिए और उसे उडियो देखने के लिए विटेक चैनल को सब्सक्राइब करेंगा ना भूलें